Biology by Dinesh Kumar Patel. देखिए आज हम पेपर सॉल्व करते हैं tgt biology 2005। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पुंकेसरों की युक्त परागकोशी अवस्था पाई जाती है। Syngenesis condition of stamen is found in. अब देखिए सिनजेनेसिस कंडीशन की जो बात किया तो याद रखिए सिनजेनेसिस कंडीशन जो है सिर्फ और सिर्फ कंपोजिटी फैमिली, और हमने आपको इसके पिछले वीडियो में बताया था कि कंपोजिटी फैमिली जैसे एस्ट्रेसी क्या है, एक अल्टरनेटिव नेम है। कभी-कभी इसका अल्टरनेटिव नेम भी पूछ दिया जाता है, ध्यान रखिएगा। तो इसलिए इसका जो ऑप्शन सही होगा वो आपका ऑप्शन नंबर 4 सही होगा। Next question, pappus is modified modification of. देखिए पैपस होता है क्या, ध्यान रखिएगा। पैपस पहली बात तो याद रखिए कैलिक्स का एक फॉर्म होता है, और ये सिर्फ और सिर्फ याद रखिए हेलियंथस एनस मीन्स यह भी याद रखिए एस्टेरेसी फैमिली एक स्पेशल कैरेक्टर होती है pappus form. Next question, the classification given by Bentham and Hooker is natural, phylogenetic, artificial and numerical. तो इसका देखिए आंसर क्या सही होगा आपका जो है natural, means option number first. Next question देखा जाए, the stamen is Solanaceae are. देखिए सोलेनेसी अगर फैमिली की बात करें, सॉरी स्टेमेन्स ऑफ सोलेनेसी, तो सोलेनेसी फैमिली में बहुत सारे एग्जाम्पल पाए जाते हैं, जैसे सोलेनम नाइग्रम, मेलोंजिना, ठीक है, और सोलेनम ट्यूबेरसम। तो जितने ऐसे याद रखिए इसमें सोलेनम लगा होगा, याद रखिए वो सब सोलेनेसी फैमिली के मेंबर होते हैं। और इसमें स्टेमन की बात किया ध्यान रखिए तो इसके स्टेमन कैसे होते हैं आपको बता दें हम, जैसे फ्लावर के मुख्य रूप से 4 पार्ट्स होते हैं, जिसमें से कैलिक्स होता है, ठीक, कि फिर कोरोला, एंड्रोसियम और गायनोसियम होता है। ये है जो कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम, गायनोसियम जो होता है, उसमें से याद रखिए जो आपका कोरोला होता है, इस कोरोला के ऊपर क्या होते हैं, जो कोरोला जो होता है इस कोरोला के ऊपर क्या होंगे, पाए जाएंगे आपके स्टेमन। मीन्स अगर आप देख रहे हो कोरोला के ऊपर जो स्टेमन ये पाए जाते हैं, याद रखिए जैसे अब यहाँ पे स्टेमन क्या होगा, ये स्टेमन यहाँ पर ये लगे होंगे। तो जब कोरोला के ऊपर स्टेमन लगे, पीटल्स के ऊपर लगे होंगे, इसलिए इसका नाम ईपीपिटालस, मीन्स पीटल्स के ऊपर स्टेमन का पाया जाना क्या कहलाता है, ईपीपिटालस। तो ईपीपिटालस क्या होता है, सोलेनेसी फैमिली के एक इंटरेस्टिंग कैरेक्टर या इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होती है, इसलिए इसका आंसर जो सही होगा वो क्या होगा, ईपीपिटालस आंसर आपका राइट होगा। क्लियर। नेक्स्ट देखा जाए, the inflorescence in family Gramineae, sorry Gramineae is. आपको बता दें ग्रामिनी का जो अल्टरनेटिव नेम, ये देखिए इसका भी हमने बताया था कि करीब लगभग आठ ऐसे फैमिली हैं जिसके अल्टरनेटिव नेम होते हैं। हम इसके पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि जो टैक्सोनॉमी में सब जो है हम लोग फ्लावरिंग पढ़ रहे हैं, इनमें ये फैमिली जितने होते हैं तो जितने फैमिली उस फैमिली के अल्टरनेटिव नेम तो जरूर से याद रखिए, क्योंकि एक या दो क्वेश्चन जरूर से पूछ दिए जा रहे हैं। अब देखिए ग्रामिनी की बात किया जा रहा है तो देखिए ग्रामिनी का जो अल्टरनेटिव नेम क्या होता है, वो होता है आपका जो है पोइसी, पोइसी, ठीक। तो इसमें पूछा है the inflorescence of family Gramineae is, तो इसका याद रखिए इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है, spike of spikelet. Clear. Next question देखा जाए, क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन सा कुल सबसे बड़ा होता है। देखिए कुल की बात किया जा रहा है तो सबसे बड़ा कुल मीन्स लार्जेस्ट फैमिली, तो याद रखिए लार्जेस्ट फैमिली जो होता है ये हमेशा क्या होता है, कंपोजिटिव होता है, means Asteraceae. Clear. Next, marginal placentas, marginal placentation is characteristics of. अब देखिए जो प्लेसेंटा जो होता है याद रखिए सिक्स टाइप के होते हैं, याद रखिए इसमें से याद रखिए जो क्या होता है कि जो लेग्यूम जितने दाल कुल के जो फैमिली होते हैं तो लेग्यूमिनेसी होते हैं, जितने दाल सब किसमें आएंगे लेग्यूमिनेसी। और याद रहे लेग्यूमिनेसी का भी एक अल्टरनेटिव नेम्स क्या होता है, फैबेसी। हमने आपको बताया कि करीब आठ ऐसे फैमिली है जिनके अल्टरनेटिव नेम होते हैं। तो इसमें याद रखने की बात यह है, जो क्वेश्चन पूछा गया है कि मार्जिनल प्लेसेंटेशन, तो इसका जो मार्जिन जो प्लेसेंटा वो क्या होता है, इसका आंसर आपका क्या सही होगा, लेग्यूमिनेसी मीन्स मटर में। आगे देखा जाए सैप वुड is, देखिए वुड को अगर देखा जाए तो वुड जो हम सेकेंड ग्रोथ पढ़ते हैं तो जो वुड होता है, वुड के दो प्रकार के सेकेंड ग्रोथ होते हैं, मतलब सेकेंड ग्रोथ में होते हैं, एक सैप वुड होगा और एक हार्ट वुड होगा। ये तो सैप वुड और हार्ट वुड याद रखिए, जो डार्क में होगा वो हार्ट वुड होगा और जो लाइट कंडीशन होती है क्या होती है, सैप वुड होता है। मतलब heart wood, sap wood, heart wood, sap wood, ये अल्टरनेट चलता रहता है, ध्यान रखिए। तो उसमें पूछा जाए कि सैप वुड क्या होता है, तो सैप वुड लाइटली कलर में होता है, ये है, ये कौन सा होता है, लिखा inner part of the secondary phloem, तो याद रखिए फ्लोएम नहीं हो पाता ये है, इनमें जाइलम ही होता है, तो outer part of the secondary xylem, this is the right answer of two. Done. Next question, raphides are, देखिए रैफाइड्स क्या होता है कि रैफाइड्स आपका देखिए नीडल शेप में होता है, क्रिस्टल ऑफ कैल्शियम ऑक्सलेट्स। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया, ध्यान रखिएगा। अगर आप इसको देखना है तो शर्मा एंड शर्मा और एमपी कौशिक बुक में एकदम क्लियर रूप से ध्यान रखिएगा दिखाया गया ये है।
Next question, growth ring are form due to activity of. देखिए जो ग्रोथ रिंग होती है, देखिए ग्रोथ रिंग का मतलब ध्यान रखिएगा, जैसे जब भी हम पढ़ते हैं वैस्कुलर टिश्यू, तो वैस्कुलर टिश्यू भी याद रखिएगा यहाँ पे क्या होता है, ये सब आपको जो दिखाई दे रहे हैं ये क्या होते हैं, आपके जो है वैस्कुलर बंडल होते हैं, जिनमें से जो बाहर के होते हैं ये सब क्या होते हैं, ये सब फ्लेम होंगे, और अंदर के सब क्या आपके होते हैं, ये सब क्या होते हैं, जाइलम होते हैं। तो यहाँ आपसे पूछा गया है कि ये देखिए एक तो ये जो अंदर की तरफ होता है और एक बाहर की तरफ होता है, तो अंदर और बाहर मिलके कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन करेगा, इसको इंट्रा बोलेंगे, इसको बोलेंगे इंटरजाइलरी। तो याद रखिए यहाँ पर तो इंटर और इंट्रा, तो यहाँ पर याद रखिए कि एक तो स्टीलर, स्टीलर से कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर भी स्टीलर है मतलब इससे भी कोई मतलब नहीं है, इन दोनों से कोई मतलब नहीं है। मीन्स आपको जो बस्ता याद रखिएगा इंटर कैलरी कैम्बियम, तो यही याद रखिए जो इंटर कैलरी कैम्बियम क्या करेगा, ये आपका बनाएगा। मीन्स आपका ऑप्शन कौन सा होगा, second option is right. Next question, abnormal secondary growth is observed in. देखिए सेकेंडरी ग्रोथ अक्सर देखा है कि मोनोकाट प्लांट जितने होते हैं, मोनोकाट प्लांट पे याद रखिएगा सेकेंडरी ग्रोथ नहीं पाए जाते हैं, लेकिन दो ऐसे प्लांट होते हैं जिनमें सेकेंडरी ग्रोथ स्पष्ट रूप से देखा गया है, जिसमें पहला याद रखिएगा ड्रेसिना, पहला क्या होता है ड्रेसिना, दूसरा क्या होता है, एक ड्रेसिना होता है, एक यक्का होता है। तो इसमें से ऑप्शन देख आपको दिया गया है ड्रेसिना, मीन्स आपका ऑप्शन सही कौन होगा, सेकेंड ऑप्शन। याद रखिए ड्रेसिना और यक्का एक मोनोकाट प्लांट होते हैं, लेकिन इनमें सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, right. Next question, teak wood is obtained from. देखिए हम आपको फिर से बता दें, हम जितने भी फैमिली है और सभी फैमिली में जो इसे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस वगैरह पाएंगे, तो जितनी लकड़ियाँ होती हैं, चूँकि सिलेबस में दिया हुआ है टीजीटी पीजीटी के, तो टीक का जो साइंटिफिक नेम केवल दे दिया गया है। तो देखिए टेक्टोना ग्रैंडिस, तो याद रहे जो टेक्टोना ग्रैंडिस क्या होता है, this is the teak, teak मतलब होता है सागौन। तो इसी याद रखिएगा जो सागौन का जो बॉटनिकल नेम दिया गया वही है, आपको यहाँ क्या याद रखेगा ना, Tectona grandis, right. Next question, best fibre of the obtain from. देखिए बेस्ट फाइबर किससे फाइंड आउट होता है, तो आपका ऑप्शन नंबर जो होगा वो आपका option number third is right, Corchorus capsularis. इससे क्या होता है, अच्छे बेस्ट फाइबर पाया जाता है। ये कोकोज मीन्स नारियल होता है, गॉसिपियम मीन्स कॉटन होता है, अगेव, अगेव घिक्वार होता है ये। तो याद रखिए आपका जो ये तीनों ऑप्शन नहीं होंगे, ये तीनों आपके ऑप्शन कौन से होंगे, Corchorus capsularis. Next question, citronella oil is obtain from the leaves of. ये देखिए क्या है, सिम्बोपोगान, ठीक, साइट्रस। और याद रखिएगा सिम्बोपोगान नार्डस, ये आपको याद रखना पड़ेगा कि सिट्रोनेला जो आयल्स होते हैं किससे होता है, सिम्बोपोगान नार्डस से ही मिलते हैं। DNA are composed only of, देखिए डीएनए किससे कंपोज्ड होता है, प्रोटीन से होता है, ठीक, लिपिड्स होता है, न्यूक्लिक एसिड से। तो याद रखिए प्रोटीन से नहीं होता है, लिपिड से भी नहीं होता, आपके किससे बने होंगे, only for nucleic acid. Next, which of the following is the aquatic species of Riccia. ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। तो इसमें याद रखिएगा रिक्सिया फ्लूटांस, रिक्सिया फ्लूटांस याद रखिएगा जो है ये क्या होता है, ये आपके एक्वाटिक रिक्सिया होता है। Next, the air cavity in the capsule of moss are the partition which the delicate strands of cell, these are called. देखिए इसमें कहा क्या जा रहा है क्वेश्चन जो है कि मांस के कैप्सूल में वायु गुहाएँ कोशिकाओं के कोमल तंतुओं द्वारा हिस्सों में बटी होती है। तो याद रखिएगा इसमें कोई पार्टीशन नहीं होती, नहीं कोई कंपार्टमेंट होता है, ना कोई सेप्टा होता है। ये सिर्फ और सिर्फ क्या होता है आपको जो ट्रैबिकुली, ट्रैबिकुली क्या होता है कि इसमें एक जगह यहाँ पे यहाँ बना होता है, ये जगह याद रखिएगा। ये ट्रैबिकुली क्या होता है, इसमें ये स्पेशल कैरेक्टर होता है, इसमें एयर इसमें फिलअप होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आपका क्या है, सिलेजिनेला होता है। तो देखिए सिलेजिनेला क्या होता है याद रखिएगा, heterogeneous and homosporous, heterogamous and the heterosporous. तो याद रखिए जो सिलेजिनेला होता है याद वो क्या होता है, ये आपका second option heterogamous and the heterosporous, means heterogamy होती है और हेट्रोस्पोरस भी पाए जाते हैं इसमें जो है। Next question, the sori of Pteris are, जो टेरिस होता है याद रखिएगा टेरिडोफाइटा के सब मेंबर हैं याद रखिए। तो टेरिडोफाइटा जो में टेरिस होता है याद, इसमें टेरिस में क्या होता है कि डिसकंटिन्यूअस एंड किडनी शेप्ड होते हैं या डिसकंटिन्यूअस एंड the vermiform. तो याद रहे ऑप्शन जो इसका सही होगा वर्मी फॉर्म, मतलब कृमि रूप में ये होते हैं। नेक्स्ट है for origin of plant body in pteridophytes telome theory was proposed by. ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है। तो टीलोम थियरी कौन प्रपोज किया था, ये है जिमरमान, ठीक। तो जिमरमान ने क्या ही प्रपोज किया था ये। Coralloid roots are found in, तो देखिए कोरलाइड रूट्स जो होते हैं ये आपके साइकस में पाए जाते हैं। ये winged pollen grain are found in, this is the most important question, ये आपको याद रखिएगा एमपी कौशिक और शर्मा एंड शर्मा और बॉटनी के सिंह पांडे जैन की बुक देखेंगे तो सिंह पांडे जैन जो बीएससी पार्ट वन की होती है उसमें भी स्पष्ट रूप से ये देखा गया है। तो उसका ऑप्शन जो सही होगा वो कौन होगा, ये आपके Pinus. The transfusion tissue is present in the leaves of, तो देखिए ट्रांसफ्यूजन टिश्यू क्या होता है, किसमें प्रेजेंट होते हैं, ड्राइप्टेरिस, क्योंकि ड्राइप्टेरिस याद रखिएगा ये आपके टेरिडोफाइटा इसलिए इसमें तो होगा ही नहीं। साइकस पाइनस, देखिए साइकस पाइनस दोनों में होते हैं, इसलिए ऑप्शन आपके कौन से होंगे, fourth option both Cycas and Pinus. Myrmecophily is the beneficial association between the flowering plant and, इसका ध्यान रखिएगा जो मर्मेकोफिली क्या होता है आपको याद रखना पड़ेगा, ये एंट मतलब एंट के पॉलिनेशन, जो एंट जो पॉलिनेट करता है फ्लावर को उसी बोलते हैं myrmecophily. Next question, velamen the spongy tissue is the present in. देखिए वेलामेन टिश्यू क्या होता है कि वेलामेन क्या होता है, आर्किड एक प्लांट होता है, वो होता है क्या है कि किसी दूसरे प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है, मतलब एपिफाइट कंडीशन को ये शो करता है, एपिफिटिक रूट जो किसमें होगा, ये वेलामेन टिश्यू आर्किड्स में, ये आपके क्या आर्किड्स में ये पाए जाते ये है। और याद रखिए आर्किड्स का सीड सबसे छोटा सीड होता है। नेक्स्ट, बल्बिल is modified या मॉडिफिकेशन ऑफ, देखिए बल्बिल किसका मॉडिफिकेशन यहाँ पर, underground stem, base of leaves, buds and the radicle. तो याद रखिए ये होगा क्या आपका, ये अंडरग्राउंड स्टेम होगा। Next, hypanthodium inflorescence is an important characteristics of, देखिए हाइपेंथोडियम याद रखिए एक पुष्पक्रम, ये आप देख सकते हो बेंद्रे एंड कुमार की प्रैक्टिकल जो बुक होती है बीएससी पार्ट सेकेंड की, ये आप देख सकते हो, ये आपके शर्मा एंड शर्मा एमपी कौशिक, ठीक है, सिंह पांडे जैन की बुक में स्पष्ट रूप से दिखाया गया है। तो आप कहीं से भी इंटर की बुक, किसी इंटर की बॉटनी का बुक उठाएँगे तो निश्चित रूप से इनफ्लोरेसेंस देख रहे हैं आप, कई क्वेश्चन इनफ्लोरेसेंस के लिए, तीसरा क्वेश्चन केवल इनफ्लोरेसेंस ये है, तो आपको जो ऑप्शन सही होगा ध्यान रखिए, लिखा हाइपेंथोडियम, तो ये बता दो फिकस। देखिए फिकस की जितनी स्पीसीज होती है, फिकस कैरिका हो गया, फिकस बेंगालेंसिस हो गया, ठीक है, और फिकस रिलीजियोसा मतलब बरगद, आपके पीपल, उसके बाद अंजीर, ये सभी में क्या होते हैं, सभी में हाइपेंथोडियम इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता है। यहाँ पे क्या होता है कि आप राउंड शेप में इस तरह देखेंगे तो इस राउंड शेप में यहाँ पे होता है, यहाँ पे क्या एक होल होता है यहाँ पर, ये जिसको ऑस्टियोल के नाम से जानते हैं, ये ऑस्टियोल होता है। और यहाँ पे क्या तीन प्रकार के फ्लावर पाए जाते हैं इसमें, इसके अंदर, ठीक है। तो इसके लिए इसका ऑप्शन सही कौन होगा, हाइपेंथोडियम। ये घड़े का आकार होता है, इसके अंदर क्या होती है, इंसेक्ट इसमें एंट्री कर जाती है, यहीं से इंसेक्ट क्या होते हैं इसमें एंट्री करते हैं यहाँ पर।
Right. Next, Cyathium inflorescence characteristics of family. देखिए साइथियम याद रखिएगा, फिर देखिए आपके इन्फ्लोरेसेंस से ही क्वेश्चन आ चुका है ये। ये साइथियम जो कंडीशन हो किसमें होती है, Euphorbiaceae. Next question, streptomycin is the produced by. देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिन क्या होता है ध्यान रखिए, एक वैक्सीन जो दवा होती है जो किससे फाइंड आउट किया जाता है, तो याद रखिए स्ट्रेप्टोमाइसिन ग्रीसियस, ठीक है, बनाया जाता है ये है। लिखा transformation in diplococcus pneumoniae was the discovered by. ये भी देखिए बहुत आसान क्वेश्चन किसी बुक में मिल सकता है ये है, ठीक है। तो फ्रेडरिक ग्रिफिथ का जो एक्सपेरिमेंट था माइस मीन्स जो चूहे पर एक्सपेरिमेंट था वो इसी एक्सपेरिमेंट इसके द्वारा प्रूफ किया गया था। तो कौन प्रूफ किए थे, फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने, कि ट्रांसफॉर्मेशन को इन्होंने शो किया था, वो भी किसके थ्रू, डिप्लोकोकस निमोनी या स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी जो बैक्टीरिया होती है इसके थ्रू इन्होंने शो किया था। इसलिए ऑप्शन कौन सा होगा आपका, first Frederick Griffith. Next question देखते हैं हम लोग आगे। देखिए आपके विनिमय होता है या विनिमय होता है मध्य, किसके मध्य, crossing over takes place between, तो किनके बीच में होता है, sister chromatids, non sister chromatids of the homologous chromosome. This is the right answer, it's second. Next question, the thallus of Volvox is called as. देखिए इसका जो थैलस होगा वो कैसा होगा, सिनोबियम होगा। Next, chloroplast of the Ulothrix is. देखिए क्लोरोप्लास्ट जो होते हैं, जितने एल्गी होते हैं सब में डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो याद रखिए जो यूलोथ्रिक्स में होता है तो यूलोथ्रिक्स में जो टाइप होंगे वो आपके कौन से होगा, गर्डिल टाइप का होगा, जिसको मेखलाकार इस तरह से, इस तरह से इसका होता है संरचना ये है, ये गर्डिल टाइप का होता है, ये है, जिसको बोलते हैं हॉर्स शू शेप की तरह कर सकते हैं आप जो है, इस तरीके से क्या होता है ये गर्डिल शेप में ये पाया जाता है। और स्पाइरल शेप जो होता है स्पाइरोगैरम होता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन कौन सा second option. Important source of agar agar, देखिए एल्गी से क्वेश्चन है, तो इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ अगर अगर जो होता है याद रखिए जो रेड एल्गी होते हैं ग्रेसिलेरिया एंड जिलेडियम, दो ऐसे एल्गी होते हैं, जैसे क्या बताया हमने ग्रेसिलेरिया एंड जिलेडियम दो ऐसे एल्गी होते हैं जिसमें जो रेड एल्गी होते हैं और इन्हीं से अगर अगर फाइंड आउट होते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन सही होगा second option red algae. Next question, fungi imperfecti deuteromycetes lack, मतलब क्या इसमें नहीं पाया जाता है, किसका अभाव होता है, वो याद रखिए वो क्या होता है आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का यहाँ पर अभाव पाया जाता है। Lichen are the ecologically important because, They are associated with the myco mycorrhizal root, they are the associated of algae and fungi, they are the pioneer and the pass xeric condition of the successfully. ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन याद रखिए और कि पायनियर कंडीशन जहाँ पर रॉक जो होते हैं, रॉक में वेजिटेशन के लिए जो मिट्टी अगर बनाने के भी काम क्या करता है, चूँकि लाइकेन से लाइकेनिक एसिड निकलते हैं, तो जो लाइकेन जो होता है याद रखिएगा, तो लाइकेन से जो लाइकेनिक एसिड निकलते हैं, तो लाइकेनिक एसिड निकलने से होता है क्या है कि जो सॉइल जो रॉक होता है, रॉक को रप्चर्ड करते हैं, मतलब इरोज करते हैं और वहाँ से क्या करते हैं, मिट्टी को फॉर्म करते हैं। Next question, how many linkage group are present in a cell which has ten pairs of the chromosomes. इसका देखिए जो ऑप्शन सही होगा वो आपके option number second. Next question, mycorrhiza represent. देखिए माइकोराइजा किसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक, तो माइकोराइजा याद रखिएगा symbiosis of the fungus root. याद रखिए ये पाइनस जो जिम्नोस्पर्म का प्लांट होता है, पाइनस के रूट, ठीक, को क्या करते हैं, ये इनके बीच में एक जगह पाए तो सॉइल और इनके रूट में, तो याद रखिए यही क्या होता है, just like a function of mycorrhiza. इन दोनों के बीच में एसोसिएशन को शो करते हैं, इनके और इनके। अगर ये क्या हो गया आपका रूट हो गया, ये क्या हो गया आपका सॉइल हो गया, तो रूट और सॉइल के बीच में क्या करता है, एसोसिएशन को शो करता है। कौन, माइकोराइजा क्या होता है, फंगस होता है। नेक्स्ट एल्बुगो इज, देखिए एल्बुगो क्या होता है ध्यान रखिएगा, तो एल्बुगो आपका क्या ऑब्लिगेट इंटरसेलुलर पैथोजन होता है ये है, ठीक है, means option number first is right. Next question, coliphage five into one seventy four contain. ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है जिसे आप कहीं एक जगह लिख के रख सकते हैं जो है कि जिसे S S R N A आपका है, S S R N A, ठीक है, फिर single strand R N A, D S R N A, इसी तरह आप जो याद रखिएगा, फिर S S D N A, फिर D S D N A. तो याद रखिए जो S S D N A होता है, सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए जो होता है, इसमें मुख्य रूप से केवल दो ही एग्जाम्पल हैं ही। स्पेशली आप दो एग्जाम्पल अगर याद रख लेते हैं, जैसे coliphage five two one seventy four और बैक्टीरियोफेज, तो याद रखिए यही दो एग्जाम्पल आपके क्या होंगे, तो बैक्टीरियोफेज और S thirteen E coli phage, ठीक है, S thirteen जैसे यस थर्टीन, फिर E coli phage, E coli phage. ये दो तीन ऐसे एग्जाम्पल याद रखिए जिसमें केवल सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए पाया था। एक तो आपका यहाँ दिया गया है, एक बैक्टीरियोफेज और एक एस थर्टीन। ये तीन ऐसे एग्जाम्पल जिसमें क्या सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए पाए जाते हैं। इसलिए आपको जो ऑप्शन सही होगा वो second option S S R N A, sorry S single stranded D N A, ये बताया गया आपको। ठीक, option number fourth is right. Next question देखा जाए, एड्स अथवा एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, क्योंकि पॉपुलर क्वेश्चन याद रखिएगा, काज्ड बैक्टीरियम होता है नहीं, फंगल स्पोर्ट्स नहीं होता है, पैथोजन ग्रेन से भी नहीं होता है, ठीक, वायरस, ठीक, H L T V third and L A V R L, मतलब ऑप्शन नंबर आपका फोर इज राइट। देखिए विरियंस मीन्स, विरियंस मीन्स क्या होता है, a complete form of virus. Virus का एक कंप्लीट फॉर्म क्या होता है, विरियंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, which one of the following is a micronutrient. देखिए माइक्रोन्यूट्रिएंट और मैक्रोन्यूट्रिएंट याद रखिएगा जो है ये एकदम कंपलसरी क्वेश्चन अक्सर कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम पूछ जाता है, और टीजीटी पीजीटी चूँकि सिलेबस में भी है तो निश्चित रूप से एक क्वेश्चन बनता ही है। तो देखिए जो याद रखिए जो माइक्रोन्यूट्रिएंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट मतलब जो अधिक अमाउंट में प्लांट को आवश्यकता होती है, और माइक्रोन्यूट्रिएंट का मतलब क्या, जो कम अमाउंट में प्लांट को आवश्यकता होती है। तो याद रखिए जो माइक्रोन्यूट्रिएंट होता है, ठीक है, तो माइक्रोन्यूट्रिएंट में जैसे सी एच ओ एन, कौन याद रखिए, कौन, सी एच ओ एन मतलब कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। फिर देखिए पी के, ठीक, फास्फोरस पोटेशियम, एम जी, ठीक है, मतलब कौन, पी के, ये एम जी स्मग है कि नहीं। फिर आप यस सल्फर याद रखेंगे। तो आप देखिए one two three four five six seven eight, मतलब इतने ऐसे एलिमेंट है याद रखिए जो क्या है, ये माइक्रो एलिमेंट होते हैं। इस माइक्रो एलिमेंट का मुख्य रूप से काम क्या, पौधे क्या करते हैं इसको वाटर मिनरल्स के रूप से क्या करते हैं, इसको एब्जॉर्ब करते हैं। तो आप इतना याद रखेंगे कि ये क्या है, ये माइक्रो न्यूट्रिएंट एलिमेंट होता है। तो इसके बाद जो बचते हो क्या होंगे, माइक्रो न्यूट्रिएंट एलिमेंट। तो micro and micro nutrient element को हम इसेंशियल एलिमेंट के नाम से भी हम लोग जानते हैं। आगे क्वेश्चन देखा जाए तो इसलिए आपको जो ऑप्शन सही होंगे इसमें कौन ऑप्शन सही होगा, आयरन, क्योंकि आयरन क्या होता है, यह माइक्रो न्यूट्रिएंट एलिमेंट होता है।
Next question, absorption of water by roots is increase when. देखिए जो वाटर जो होता है रूट कब बहुत तेज़ी से मतलब एब्जॉर्ब करता है वाटर को, तो इसमें दिया है कि ट्रांसपिरेशन रेट is less, संभव नहीं है। मतलब क्या होता है जब ट्रांसपिरेशन रेट ले होगा ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, यह पानी स्लोली एब्जॉर्ब करेगा। साल्ट ये रॉन्ग होगा, साल्ट एब्जॉर्प्शन is increase ये भी क्या रॉन्ग होगा। ट्रांसपिरेशन रेट इज इंक्रीज मतलब वाष्पोत्सर्जन की जो दर होती है वो अगर बढ़ जाए तो ऑटोमेटिक वाटर एब्जॉर्प्शन क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। मतलब option number third is right. अब देख रहे हो 45 question, the most widely accepted theory ascent of sap. तो एसेंट ऑफ सैप की जो सबसे फेमस थ्योरी याद रखिए, जो सर्वाधिक मान्य थ्योरी होती है वो कौन होती है, transpirational pull and cohesion theory, Dixon and Jolly. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डिक्सन एंड जॉली जो थ्योरी है वो कौन है, सेकेंड है, ठीक। तो सेकेंड ऑप्शन क्या होते हैं, राइट होते हैं। H J Muller was awarded Nobel Prize in 1946 for his work on. आप देख रहे हो एच जे मूलर याद रख किसके लिए फेमस थे, ये X rays mutation in the animal, means यहाँ पर आप देख रहे हो option number first is right. Is related to. तो देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव, हरित गृह प्रभाव कहते हैं इसको। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन ये है, बार बार पूछते हैं क्योंकि इन्वायरमेंटल साइंस से क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। जो ग्लोबल ग्रीन एल्गी होता है ना, ग्लोबल वार्मिंग। देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट का दूसरा नाम ही है ग्लोबल वार्मिंग, यह ध्यान रखिएगा। तो जो दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट का दूसरा नाम है ग्लोबल वार्मिंग, इसलिए ऑप्शन क्या सही होगा आपका, second option is right. Number of pyrenoids and the chloroplast in Ulothrix, मतलब यूलोथ्रिक्स में जो पायरेनॉइड्स की संख्या, पायरेनॉइड्स और क्लोरोप्लास्ट होते हैं वो कितनी संख्या में होती है, one chloroplast with few pyrenoids, one chloroplast with several pyrenoids. मतलब जो ऑप्शन आपके सही होंगे वो क्या होंगे, one chloroplast with several pyrenoids, means second option is right. Respiration quotient means R Q is represented by. देखिए जैसे आप, आप देख रहे हो C by N, N by C, O two by C O two, आपको कन्फ्यूजन इसमें नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिए अक्सर कन्फ्यूजन यहाँ होता है, एक इसमें और एक इसमें। तो याद रखिए ली गई कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन के अनुपात को क्या कर देंगे, रिस्पायरेटरी क्वाइटेंट, ठीक है, मतलब आर क्यू, तो क्या होगा option number third is right, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, 50। देखिए आसान क्वेश्चन, ग्लाइकोलिसिस का दूसरा नाम, the other name of the glycolysis, carbon cycle, TC pathway, EMP pathway, HMS pathway. तो देखिए जो है, जो ईएमपी पाथवे जो होता है, देखिए ईएमपी का नाम इम्बर्डेन, ई क्या होता है, इम्बर्डेन, ठीक है, तो इम्बर्डेन होता है, ठीक, फिर मेयर हाफ होता है, फिर पैरानास। इन तीन साइंटिस्ट ने इसकी डिस्कवरी किया था, इसलिए इसका नाम जो ग्लाइकोलिसिस का होता है, ग्लाइकोलिसिस का जो दूसरा नाम क्या होता है वो ईएमपी पाथवे के नाम से जाना जाता है। क्लियर। नेक्स्ट देखा जाए, what is C two cycle. देखिए सी टू साइकिल जो दूसरा नाम है तो ग्लाइकोलेट साइकिल, ठीक है, क्या होता है वो, हम आपका सही आंसर क्या होगा, 2, ग्लाइकोलेट साइकिल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, which one of the following elements play an important role in biological nitrogen fixation. देखिए बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन जो इंपॉर्टेंट रोल होता है वो जिंक का होगा कि मैग्नीज का होगा, कॉपर होगा या मॉलिब्डेनम। तो याद रखिए तीनों तो नहीं होता है, ये आपका ऑप्शन सही कौन होगा, molybdenum, right. Next, the botanical name of the sunflower, most important question और आसान भी ये है। देखिए हमने आप हर वीडियो में लोगों को बताया है कि आप फोकस कीजिए बॉटनिकल नेम पर, कम से कम 3 या 4 क्वेश्चन देख रहे हैं आप बॉटनिकल नेम से पूछे जा रहे हैं, कहीं कहीं 2, कहीं 3, कहीं 4। और 2011 बॉटनी पीजीटी में तो कम से कम 7-8 क्वेश्चन केवल बॉटनिकल नेम्स पूछा गया था। तो याद रखिए जो सनफ्लावर का जो बॉटनिकल नेम होता है वो क्या होगा, Helianthus annuus, right. Next question, two four D is the synthetic. देखिए टू फोर डी होता है क्या, ध्यान रखिए ये आक्जीन का क्या होता है, एक सिंथेटिक फॉर्म। ये, ये होता क्या, वीडिसाइड्स होता है। क्या होता है टू फोर डी, क्या वीडिसाइड्स होता है जो आक्जीन से बनाया जाता है। इसका मतलब ऑप्शन आपके कौन से हो गए, फर्स्ट। गैसियस हार्मोन्स इज, अब देखिए प्लांट हार्मोन, गैसियस हार्मोन से याद है केवल एक ही हार्मोन्स होता है, गैस के फॉर्म होता है, वो कौन होता है, इथाइलिन होता है। इसको फ्रूट राइपनिंग हार्मोन्स के नाम से हम जान सकते हैं, ध्यान रखिएगा, फलों को पकाने वाली हार्मोन्स भी ये होती है। ड्रिंकिंग ऑफ अल्कोहल इफेक्ट, मतलब लिखा हुआ है कि अल्कोहल का पीना प्रभावित करता है किसको, प्रमस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, मेडुला ऑब्लोंगाटा एंड डायनसेफेलॉन। तो याद रखिएगा सेरेब्रम, सेरेब्रम क्या होता है, बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होता है। सेरेब्रम याद रखिएगा ब्रेन का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ा भाग होता है, मीन्स दो तिहाई भाग केवल क्या होता है, केवल सेरेब्रम का ही होता है। Next question, which is the largest body cells. देखिए हमारे बॉडी में क्या सबसे लार्जेस्ट सेल क्या होता है, RBC, oocytes, neurons and the sperm. तो याद रहे न्यूरॉन्स क्या होता है, ये क्या होता है, लार्जेस्ट सेल।
Next, vagus nerve is, देखिए वैगस नर्व जो होता है, टोटल बता दें आपको हम कि हमारे ब्रेन में, मतलब मस्तिष्क याद रखिए ट्वेल्व पेयर क्रैनियल नर्व होते हैं। क्या होते हैं? क्रैनियल नर्व। बार बार एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा कि बारह जोड़ी क्रैनियल नर्व होते हैं, जबकि थर्टी वन पेयर, जो थर्टी वन पेयर जो होता है वो क्या होता है आपका स्पाइनल नर्व होता है। वो क्या होगा आपका स्पाइनल नर्व होता है। तो कभी कभी तो यही बहुत आसान सा क्वेश्चन पूछा गया है कि जो स्पाइनल नर्व कितने पेयर होते हैं और क्रैनियल नर्व कितने पेयर होते हैं। तो आपको याद होना पड़ेगा कि एक थर्टी फर्स्ट पेयर क्या होता है, स्पाइनल नर्व होते हैं, जबकि आपके ध्यान रखिएगा इसमें बारह जोड़े क्या होता है, केवल स्पाइनल नर्व होगा। और उस बारह जोड़े में से दसवां जो स्थान है याद रखिए वो क्या होता है, वैगस नर्व का होता है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका मतलब आपका सही आंसर कौन होगा जी, tenth, means option number third is right. Clear? Next question, how many pairs cranial nerve in mammals purely sensory. अब देखिए सेंसरी पूछा जा रहा है यहाँ पर कि सेंसरी जो है कितने पेयर में पाया जाता है, ये फाइव फोर थ्री टू। तो याद रखिए यहाँ पर जो है थ्री पेयर पाया जाता है कौन, ये आपके सेंसरी नर्व होते हैं, जिसमें तो इसका ऑप्शन सही कौन, सिक्रीट्स, जो न्यूरोहाइपोफाइसिस याद रखिएगा पिट्यूटरी ग्लैंड को तीन भागों में बांट दिया गया है, एक एडिनोहाइपोफाइसिस और न्यूरोहाइपोफाइसिस, एक मिडिल लोब। तो एंटीरियर पोस्टीरियर मिडिल लोब, तो याद रखिए पोस्टीरियर लोब का जो दूसरा नाम न्यूरोहाइपोफाइसिस, तो जो न्यूरोहाइपोफाइसिस याद रखिएगा इससे कौन कौन हार्मोन सिक्रेट होते हैं, मुख्य रूप से आपकी जो है ऑक्सीटोसिन एंड वैसोप्रेसिन। ये क्या होता है, इसको ओटी के नाम से हम लोग जानते हैं, ऑक्सीटोसिन को और वैसोप्रेसिन। ये दो हार्मोन्स क्या होते हैं न्यूरोहाइपोफाइसिस से सिक्रेट होते हैं। Means option number third is right. Sixty one question है, the mutation theory explaining organic evolution was produced या प्रपोज्ड बाई, तो कौन प्रपोज किया याद रखिएगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन है कि ह्यूगो डिब्रीज ने ही क्या किया था सबसे पहले ओइनोथेरा लैमार्कियाना, किसमें, ओइनोथेरा लैमार्कियाना। तो लैमार्कियाना क्या सबसे पहला एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया था और सबसे पहले इसी प्लांट पर दिखा था, इसको बोलते हैं सांध्य प्रिमरोज। तो सांध्य प्रिमरोज प्लांट पर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, देखा था म्यूटेशन को, और ऑप्शन कौन सी होगा आपका जो है Hugo de Vries. Next, In the eye blind spots optic disc is called so because in a insensitive to light it is a spot of which optic nerve leaves a retina, no image formed on it, all of the above. देखिए इसमें ऑप्शन जो होगा, इसमें लगभग ऑप्शन आपके सभी सही दिख रहे हैं, इसलिए ऑप्शन क्या होगा आपके, fourth option is right. Clear. Next question, the friction between the eyelids and the cornea is avoided by the secretion of lacrimal gland, जिसको अश्रु ग्रंथि के नाम से जानते हैं हम लोग जो है, ठीक है। फिर आप देख रहे हो कंजक्टिवा एंड आईलिड्स, ठीक, Harderian glands and the meibomian glands. देखिए मियोबियन ग्लैंड क्या है आपका ऑप्शन क्या होगा, राइट होगा, मीन्स फोर्थ ऑप्शन क्या, मियोबियन ग्लैंड राइट ये है। तो देखिए आज हमने जो है ये tgt biology 2005, मतलब 2005 का हम लोग पेपर सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हम लोग one two thirty three question solve किए हैं। अब नेक्स्ट टाइम याद रखिएगा थर्टी सिक्सटी फोर से हम लोग 125 तक इसको सॉल्व किया जाएगा। धन्यवाद।